हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। राज्य लोक सेवा आयोग शिक्षक भर्ती 2024 माध्यमिक शिक्षक और उच्च माध्यमिक शिक्षक के पदों पर vacancy का नोटिफिकेशन है। पर्मानेंट पोस्ट रहेगी, sarkarinaukri. सैलरी की अगर हम बात करते हैं तो लेवल 9 और लेवल 11 के अकॉर्डिंग सैलरी रहेगी। 60,000 से अधिक सैलरी आपकी रहने वाली है। सभी राज्यों के कैंडिडेट बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। अंतिम date जो है वो 16 मई 2024 है। अब चलिए नोटिफिकेशन जो है वो चेक कर लेते हैं, सारी चीजें समझ लेते हैं और आवेदन तिथि से पहले जो भी कैंडिडेट आवेदन करेंगे लिंक आप लोगों को वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर देखें, ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ करने की तिथि जो है वो 25 अप्रैल 2024 से, यानी आवेदन शुरू हो गए हैं और अंतिम तिथि 16 मई 2024 है। उम्र सीमा की अगर हम बात करें तो न्यूनतम 25 वर्ष और सामान्य कोटि की अधिकतम 40 वर्ष है। पिछड़ा एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग की 43 वर्ष, एस सी एस टी 45 वर्ष और अनारक्षित वर्ग की महिला 43 वर्ष। माध्यमिक शिक्षक के कुल 41 पदों पर vacancy जारी की गई है। इसमें वेतनमान लेवल 9 के अकॉर्डिंग रहेगा। क्वालिफिकेशन के लिए ये इन्होंने कहा है कि स्नातक डिग्री 55% मार्क्स के साथ में होनी चाहिए। एस सी एस टी, पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, दिव्यांग के लिए निर्धारित अंक 5% की छूट दी जाएगी। साथ में बीएड होना चाहिए और आपके पास जो है बिहार सरकार द्वारा आयोजित करवाया गया शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण हो या फिर आपके पास सीटेट क्वालिफाई आप हो। इसमें जो है एक और चीज कि यहाँ पर जो है जिनके पास अनुभव नहीं है वो अप्लाई नहीं कर सकते। मान्यता प्राप्त प्लस टू यानी ट्वेल्थ विद्यालय में 3 वर्षों का स्नातक शिक्षक के रूप में शैक्षणिक अनुभव, टीजीटी पोस्ट पर आपने 3 वर्षों तक जो है अनुभव ग्रहण किया हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो आपको पता जो है बिल्कुल यहाँ पर लग जाता है कि vacancy जो है किस राज्य की है। vacancy बिहार लोक सेवा आयोग की तरफ से है और इसका जो विज्ञापन जैसे ही आया था मैंने आप लोगों को सूचना दी थी। आवेदन की जो प्रक्रिया है 3 दिन पहले ही शुरू हुई है। जो भी आवेदन करने के इच्छुक हैं पूरा विज्ञापन सही से पढ़ेंगे और फिर आवेदन करेंगे। सभी राज्यों के कैंडिडेट बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं। तो माध्यमिक शिक्षक के 41 पदों पर vacancy है। उसके बाद उच्च माध्यमिक शिक्षक के 21 पदों पर vacancy है। बिल्कुल स्थायी नौकरी है। वेतनमान लेवल 11 के अकॉर्डिंग दिया जाएगा। उच्च माध्यमिक शिक्षक को भारत का नागरिक हो, केंद्र या बिहार सरकार द्वारा शिक्षक पात्रता परीक्षा सीटेट या फिर बिहार टेट आपका उत्तीर्ण हो, 55% अंकों के साथ में मास्टर डिग्री आपकी हो आपके सब्जेक्ट में, बीएड होना चाहिए और साथ में 3 वर्षों का पीजीटी की पोस्ट पर शैक्षणिक अनुभव।
अनुभव आप लोगों को बता दिया है। चयन प्रक्रिया कैसे रहेगी? प्रारंभिक परीक्षा होगी, फिर लिखित परीक्षा होगी, उसके बाद लास्ट में इंटरव्यू रहेगा। प्रारंभिक परीक्षा 120 मार्क्स की होगी। उसके बाद जो मुख्य परीक्षा होगी दो पालियों में संपन्न की जाएगी और इसमें सब्जेक्ट आप देख लें कि मास्टर डिग्री में आपके सब्जेक्ट उच्च माध्यमिक शिक्षक के लिए भौतिकी, रसायन, गणित, वनस्पति विज्ञान, जंतु विज्ञान, इतिहास, राजनीति विज्ञान, भूगोल, अर्थशास्त्र, समाजशास्त्र, मनोविज्ञान, दर्शन शास्त्र, गृह विज्ञान, कंप्यूटर विज्ञान, अकाउंट, बिजनेस स्टडीज। माध्यमिक शिक्षक के लिए अंग्रेजी, हिंदी, संस्कृत, भौतिकी, गणित, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान, इतिहास, भूगोल, राजनीति शास्त्र, आर्ट एंड क्राफ्ट, कंप्यूटर, संगीत, नृत्य, शारीरिक शिक्षक। तो ये सब्जेक्ट हैं। साक्षात्कार जो है हंड्रेड मार्क्स का रहेगा। आरक्षण की अगर हम बात करें तो आरक्षण केवल बिहार राज्य के कैंडिडेट को ही मिलेगा। आरक्षण दावा करने वाली जो विवाहित महिला है, जाति, स्थायी निवास, क्रिमिनल रहित प्रमाण पत्र उसके पिता के नाम एवं पता से निर्गत होना चाहिए, पति के नाम का नहीं होना चाहिए। syllabus जो है वो बिल्कुल आप लोगों को वेबसाइट पर मिल जाएगा। शुल्क, फीस जो है वो आवेदन की यहाँ पर लग रही है जनरल कैटेगरी की छह सौ रुपये, केवल बिहार राज्य के S C S T category की डेढ़ सौ रुपये है और स्थायी निवासी सभी आरक्षित अनारक्षित वर्ग की जो महिला है बिहार राज्य की स्पेशली उनके हैं डेढ़ सौ रुपये। बाकी बाहरी राज्य के कैंडिडेट मेल फीमेल सभी की जो है छह सौ रुपये फीस है। दिव्यांग अभ्यर्थियों की डेढ़ सौ रुपये फीस है, अन्य सभी उम्मीदवारों के लिए छह सौ रुपये ही फीस है, चाहे वो बिहार राज्य के मेल कैंडिडेट हैं या फिर बाहरी राज्य के छह सौ रुपये जो है उनकी फीस रहेगी। और बिहार से बाहर राज्य की जो महिला वर्ग है तो उनकी भी फीस छह सौ रुपये है। केवल बिहार राज्य की अनारक्षित वर्ग या आरक्षित वर्ग की जो महिला है उनकी डेढ़ सौ रुपये फीस है। last date आपको बता दी है 16 मई 2024 है। आवेदन आप समय से पहले कर दें, सही तरीके से जो है विज्ञापन पढ़ेंगे, ज्यादा बड़ा नहीं है, आठ पेजों की ये पीडीएफ फाइल है, तो अच्छे से पढ़ना है। सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है, उसके बाद यहाँ आपको विज्ञापन जो है किस date का देखना है, तो थोड़ा सा जो है आपको नीचे यहाँ पर तेरह अप्रैल का जो है विज्ञापन देखना है, यहाँ पर यही मिल जाएगा आपको। ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है ये वाला सिमुलतला रेजिडेंशियल स्कूल जमुई, काफी अच्छी vacancy है secondary and higher secondary teachers के लिए। तो ये जो है आवासीय विद्यालय है, ये भी ध्यान में रखना है। सरकारी आवासीय विद्यालय में जो है नौकरी करने का काफी अच्छा जो है वो मौका रहेगा। बाहरी राज्य के कैंडिडेट बिल्कुल अप्लाई करें last date से पहले। Thank you.